आज का जो lesson plan है वो है साइंस पे, यानी मोशंस, उसका जो प्रकरण है, विद्यालय का नाम डालेंगे, कक्षा डालेंगे, दिनांक, कालांश, अवधि, ये सब डालने के बाद फिर आप अपना प्रकरण डालेंगे। प्रकरण डालने के बाद सामान्य उद्देश्य कि हाँ सामान्य उद्देश्य आप फाइव मिनिमम और मैक्सिमम आप कितना भी डाल सकते हैं। फिर सामान्य उद्देश्य कुछ इस प्रकार है, आप देख लीजिए। विद्यार्थियों में गणित की विज्ञान के प्रति जिज्ञासा एवं रुचि उत्पन्न करना, विद्यार्थियों में गणित वैज्ञानिक दृष्टिकोण का जागृत करना, सेम ऐसे ही कुछ ये पूरा ऐसे है, आप देख सकते हैं, देखकर आप लिख सकते हैं अपना। ये सब डालने के बाद फिर शिक्षण शिक्षण सहायक सामग्री डालेंगे, लपेटक, चौक, डस्टर, संकेतक, चार्ट, मॉडल, ये सब डालने के बाद फिर पूर्व ज्ञान डालेंगे कि हाँ बच्चों से कैसे पूर्व ज्ञान होना चाहिए। विद्यार्थी खेलों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। फिर आपका ये कुछ ये फ्रंट पेज रेडी है। फिर उसके बाद आता है प्रस्तावना पत्र, यानी कि बच्चों से कैसे टॉपिक निकलवाया जाए। पहला है क्रमांक, छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया। फिर पहला प्रश्न पूछा जाएगा हमारे आसपास कौन कौन सी वस्तुएँ रहती हैं। हमारे आसपास मेज, कुर्सी, चौक, ब्लैक बोर्ड, डस्टर, ये सब रहता है, ये बच्चे उत्तर देंगे। फिर सेकंड सेकंड क्वेश्चन में आप लिख सकते हैं पंखा तथा इन सभी वस्तुओं में क्या अंतर है। फिर पंखा चल रही है और ये सारी वस्तुएँ अपने स्थान पर हैं, स्थित हैं। फिर पंखा चल रही है तो ये किस अवस्था में है, पंखा चल रही है तो ये गति अवस्था में है। ये सब डालने के बाद आप उद्देश्य कथन डालेंगे। उद्देश्य कथन क्या है, आज हम लोग गति के विषय में अध्ययन करेंगे। फिर प्रस्तुतिकरण है। प्रस्तुतिकरण में प्रस्तुत पाठ्य योजना में छात्रों की सुविधा हेतु तीन शिक्षण बिंदुओं में बांटा गया है। शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया एंड छात्र क्रिया। शिक्षण बिंदु को भी विशिष्ट उद्देश्य बोलते हैं। विशिष्ट उद्देश्य में पहला टॉपिक डाल दिया है गति। फिर पहला जो ज्ञानात्मक, बोधात्मक एंड अनुप्रयोगात्मक डाल सकते हैं। फिर छात्र अध्यापिका क्रिया में बच्चों को एक नॉर्मल सा गेंद दिखाकर पूछेंगे कि हाँ यह क्या है, तो बच्चे उत्तर देंगे यह गेंद है। फिर आप आगे देख सकते हैं। फिर वही शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया डालेंगे। फिर निम्नलिखित व्यवहारगत परिवर्तन होगा। छात्र अध्यापिका क्रिया में गेंद को धक्का देकर छोड़ देने से क्या होता है, बच्चे उत्तर देंगे कि वह आगे बढ़ेगा। फिर किसी स्थिर बिंदुओं के सापेक्ष यदि कोई वस्तु समय के साथ स्थिति में परिवर्तन करती है तो हम उसे गति कहते हैं। फिर श्याम पटकार में ऐसे दिखा सकते हैं आप, श्याम समय के साथ स्थिति परिवर्तन होना। तो और फिर ये ब्लैक बोर्ड पे दिखाकर फिर नीचे क्वेश्चन पूछ सकते हैं गति किसे कह, कहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे कि गति सॉरी, समय के साथ स्थिति में परिवर्तन ना ना को गति कहते हैं, परिवर्तन को गति कहते हैं। फिर उसके बाद गति के उदाहरण देकर समझाएँगे कि हाँ सड़क पर दौड़ती मोटर, समुद्र में चलना जहाज़, वायु उड़ना, तितलियाँ, पक्षी, ये सब एग्जाम्पल्स देके बच्चों को समझा सकते हैं। फिर ये शिक्षण बिंदु में आपने तीन टॉपिक ज्ञानात्मक डाला, उसके अंदर तीन टॉपिक लेकर छात्र को गति की, गति को परिभाषित कर सकेंगे, छात्र गति का प्रसरण कर सकेंगे, फिर छात्र गति को उदाहरणों द्वारा समझा सकेंगे। फिर आइए देखते हैं नेक्स्ट पेज पे। शिक्षण बिंदु फिर वही छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया डालेंगे। बोधात्मक प्रश्न क्या है, छात्र गति को की व्याख्या कर सकेंगे, छात्र गति के उदाहरणों में विभेद कर सकेंगे, छात्र गति के उदाहरण दे सकेंगे। फिर छात्र अध्यापिका छात्र अध्यापिका क्रिया में गति के उदाहरण को बताइए, बच्चे बताएँगे कि हाँ लड्डू, झूलना, तितलियाँ उड़ना, ये सब उदाहरण है। फिर दूसरा प्रश्न पूछा जाएगा, गति को परिभाषित कीजिए। वस समय के साथ साथ वस्तु स्थिति में परिवर्तन होता रहता है, वही गतिशील अवस्था में क्या वस्तु की स्थिति परिवर्तन गति कहलाती है। ये ऐसे बच्चे उत्तर देंगे। फिर अनुप्रयोगात्मक डालेंगे, अनुप्रयोगात्मक में भी तीन पॉइंट्स डालेंगे, जैसे कि बोधात्मक में तीन पॉइंट्स डाला था, फिर अनुप्रयोगात्मक डाल के तीन पॉइंट्स डालेंगे। फिर श्यामपट्ट पर गति के उदाहरण को दिखाने के दिखाते हुए आप ऐसे एक चित्र बनाएँगे, घर समय विद्यालय, फिर घर समय विद्यालय, ऐसे दिखाकर फिर इससे रिलेटेड बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे। जैसे कि आप पूछ लिए कि चित्र में बालक कहाँ है, फिर बच्चे उत्तर देंगे कि घर पर है। कुछ समय बाद बालक कहाँ गया, फिर सेकंड क्वेश्चन, फिर बच्चे बोलेंगे कि बालक विद्यालय पहुँच गया। फिर बालक की स्थिति में घर में तुलना में क्या हो रहा है, फिर बच्चे बताएँगे बालक की स्थिति में घर की तुलना में परिवर्तन हो रहा है। बालक की स्थिति में परिवर्तन क्या कहलाती है, बालक की स्थिति में परिवर्तन गति कहलाती है। ये हो गया। फिर शिक्षण बिंदु में ऐसे डाल देंगे अनुप्रयोगात्मक के अंतर। फिर उसके बाद फिर लिखेंगे जब वस्तु में स्थिति किसी स्थिर बिंदु की तुलना में समय के साथ परिवर्तन होती है और इस गति को क्या कहते हैं, गतिशील वस्तुओं की गति अलग अलग प्रकार की होती है। फिर नेक्स्ट टॉपिक डालेंगे सरल रेखीय गति, फिर उसमें भी विशिष्ट उद्देश्य ज्ञानात्मक, बोधात्मक और अनुप्रयोगात्मक डालेंगे। फिर सरल रेखीय गति बच्चों को डिफाइन करते हुए जब कोई वस्तु सरल रेखा में गति करती हो तो उसकी गति सरल रेखीय गति कहलाती है। ये डालने के बाद फिर नेक्स्ट पेज पे फिर वही सेम प्रोसेस, शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया। फिर छात्र सरल रेखीय गति को ये सेम प्रोसेस ज्ञानात्मक में तीन पॉइंट्स डालेंगे, बोधात्मक में शिक्षण बिंदु में आप डालेंगे। फिर छात्र अध्यापिका क्रिया में क्या है, श्यामपट्ट कार्य दिखाएँगे। सीधी रेखा में गति सरल रेखा गति कहलाती है। सीधी रेखा में गति कैसी गति कहलाती है, बच्चों से पूछेंगे तो सीधी रेखा में सरल गति सरल रेखीय गति कहलाती है, बच्चे बताएँगे। फिर सरल रेखीय गति के उदाहरण देंगे।
सड़क पर दौड़ते वाहनों की गति क्या कहलाती है? खिलाड़ी खिलाड़ियों का रनिंग करना पेड़ से फल टूट कर गिरना, सीधी पटरी पर ट्रेन का रखना, चलना, ये सब क्या कहलाती है? सरल रेखीय गति। फिर पेड़ से फल, फिर बच्चों से पूछा जाएगा क्वेश्चन, पेड़ से फल टूटकर गिरना कैसी गति कहलाती है? तो बच्चे बोलेंगे कि टूटकर गिरना सरल रेखीय गति कहलाती है। कक्षा में क्रियाकलाप कराते हुए चौक को ऊपर फेंक कर बच्चों से पूछना कि हाँ ये कैसी गति है, तो बच्चे बोलेंगे कि ज़मीन पर गिरेगी तो ये सरल रेखीय गति है। एक ना तो इधर उधर जाएगी, ये सीधा ऊपर से लेकर नीचे तक आई तो ये सरल रेखीय गति है। फिर यही शिक्षण बिंदु में भी सेम वही प्रोसेस डालेंगे कि ज्ञानात्मक में तीन पॉइंट्स, फिर बोधात्मक तीन पॉइंट्स डालकर अपना शिक्षण बिंदु कंप्लीट करेंगे। फिर यही सेम प्रोसेस शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया और छात्र क्रिया डालेंगे। फिर बच्चों से क्वेश्चन पूछा जाएगा, चौक से ऊपर नीचे सीधे में जाता है या टेढ़ी मेढ़ी रेखा में जाता है, तो बोल बच्चे बोलेंगे सीधी रेखा गति में जाती है, सीधी रेखा में गिरता है। सीधी रेखा में गति कैसी गति कहलाती है, तो बच्चे बोलेंगे सीधी रेखा में गति सरल रेखीय गति कहलाती है। फिर ब्लैक बोर्ड पर दिखाते हुए कुछ एक कार सरल रेखा में गति करते हुए कार को दिखाया गया है कि हाँ ये भी है, सरल रेखा में कार चल रही है। फिर एक कार द्वारा तय की गई पथ की लंबवत यानी लंबाई ओ ओ सी यानी कि टोटल ओ सी कितना है, ओ ए के बराबर है। फिर लिखेंगे कि O C is equal to O A plus A B plus B C, ऐसे कुछ दिखाकर थोड़ा सा ट्रिकी टाइप का। फिर सरल रेखीय गति को परिभाषित कीजिए। जब कोई वस्तु सरल रेखी सरल रेखा में गति करती है तो उसकी गति सरल रेखीय गति कहलाती है। फिर यहाँ पे शिक्षण बिंदु में ज्ञानात्मक फिर अनुप्रयोगात्मक में भी तीन पॉइंट लिखेंगे, दो पॉइंट ये है, फिर आगे तीन पॉइंट होगा। फिर थर्ड टॉपिक, फिर वही शिक्षण बिंदु छात्राध्यापिका क्रिया, छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया डालेंगे। फिर थर्ड पॉइंट डालेंगे वृत्तीय गति क्या है। फिर वृत्तीय गति को डिफाइन करेंगे। जब कोई वस्तु किसी निश्चित बिंदु के चारों ओर एक निश्चित दूरी पर वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाती है तो उसकी गति वृत्तीय गति कहलाती है। फिर डालेंगे ज्ञानात्मक में भी वही ज्ञानात्मक तीन पॉइंट्स, फिर बोधात्मक क्रियात्मक डाल सकते हैं आप। फिर वृत्तीय गति को ऐसे डायग्राम यानी श्यामपट्ट में यानी ब्लैक बोर्ड वर्क आप दिखा सकते हैं, पत्थर के टुकड़े को की गति दिखा सकते हैं। वृत्ताकार मार्ग पर गति वृत्तीय गति कहलाती है, यानी कि राउंड सर्कल में घूमती हुई। फिर जब कोई वस्तु किसी निश्चित दूरी पर वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाती है तो उसे क्या कहते हैं? जब कोई वस्तु किसी वस्तु पे ऐसे बच्चों से पूछेंगे किसी निश्चित दूरी वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाती है तो उसे वृत्तीय गति कहते हैं।
फिर बोधात्मक वही शिक्षण बिंदु छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया में वही सारी चीज़ें डालेंगे, बोधात्मक फिर क्रियात्मक बोधात्मक में भी तीन पॉइंट्स। फिर छात्र अध्यापिका क्रिया में क्या है, वृत्तीय गति के उदाहरण, फिर सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति करना, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति करना, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी। फिर बच्चों से क्वेश्चन पूछेगा सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति करना कैसी गति है, तो बोलेंगे कि वृत्ताकार गति है। क्रियाकलाप के द्वारा समझाएगा, लगभग पचास सेमी लंबी मजबूत डोरी लेकर उसमें एक सिरे पर पत्थर या चौक का टुकड़ा बांधते हुए डोरी को चार दूसरे सिरे हाथ से पकड़कर अपने चारों ओर क्षितिज क्षितिज तल पर घुमाते हुए पत्थर का टुकड़ा वृत्ताकार मार्ग पर गति करता है तो वह उंगली के पत्थर की दूरी सदैव समान रहती है। पत्थर की इस प्रकार की गति को हम वृत्ताकार गति कहते हैं। ये कुछ इस प्रकार लिखने के बाद बच्चों को समझाएँगे, ऐसे बच्चों को जल्दी क्रियाकलाप करके समझाने पर जल्दी समझ में आता है। फिर वही शिक्षण बिंदु छात्र अध्यापिका क्रिया डालेंगे, फिर फिर अनुप्रयोगात्मक में एक पॉइंट लिख के फिर बच्चों से कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा कि घड़ी की सुई की गति किस गति का उदाहरण है, तो बच्चे बोलेंगे वृत्तीय गति। फिर वृत्तीय गति को परिभाषित कीजिए, जब कोई वस्तु किसी निश्चित दूरी पर वृत्ताकार मार्ग पर चलती है, चक्कर लगाती है, तो उसे वृत्तीय गति कहते हैं। फिर श्यामपट्ट सारांश आप दिखा सकते हैं कि हाँ आपने क्या क्या, ज़रूरी नहीं कि पूरा ही आप दिखाएं, सिक्सटी परसेंट हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट आप दिखा सकते हैं। जैसे कि गति क्या है, गति का उदाहरण दे दिया, गति के उदाहरण देकर सरल रेखीय गति क्या है उदाहरण, फिर वृत्तीय गति क्या है, ऐसे आप श्यामपट्ट कार्य में आप दिखाकर एक क्विकली फिर ये भी श्यामपट्ट कार्य लिखने के बाद फिर उसके बाद पुनरावृत्ति के प्रश्न बच्चों से पूछेंगे कि हाँ सरल रेखा में गति कैसे होती है, कहलाती है। पुनरावृत्ति का प्रश्न दो पूछ लिया। फिर निरीक्षण कार्य छात्र अध्यापिका कक्षा निरीक्षण करते हुए समस्याओं को हल करने का प्रयत्न करती है। फिर गृह कार्य देकर फिर लेसन प्लान समाप्त होता है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर करें। Thank you so much.